यह हमारा चार्जबल लेडी बलफ है तो इसको हम जैसे सप्लाइभ देते हैं तो यह गलो करता है लेगन light जाने के बात यह LED ब़िफ गलो नहीं करता है यह देखिए दोनों टर्मिनल को मैंने यहां पर टच किया लेगन हमारा LED बलफ यह पर काम नहीं कर रहा है तो बने दिए वीडियो के एंड तक तभी आप इसको अच्छे समझ बाएंगे नमस्कार दोरसु मेरा के स्वागत आपका अपना यूटूब चैनल इलेक्ट्रिकल सोलिशन में असार करता हूँ कि आपसे बहुत ही अच्छे होंगे तो शुरू करते हैं यह वीडियो तो सबसे पहले डिफ्यूजर को खौलने के लिए हम नॉर्मली इसको अगर इस तरह से इसको नॉर्मली इसको घुमाने से हमारा डिफ्यूजर खुल जाता है और इस डिफ्यूजर को यहां पर हम देख सकते हैं कि सभी LED यहां पर सही है किसी भी LED पर डोट नहीं बना हुआ है में अंदर डालके इस परकार से घुमाएंगे तो हमारा जो यह circuit यहां पे दिखाए देगा तो यह पूरा यहां पे open हो चुका है तो फैस्ट में circuit को देखना यह कोई component तो ज़डा हुआ नहीं है यहां किलियर दिखाय दे रहा है की सरकेट में कोई भी कंपोनेंट जला हुआ नहीं है और यह इसमें लीट्यमयन बैटरी है přेंस्ट में हम यहां पर इस बैटरी का वॉल्टेज चेक करेंगे कि यहां पर वॉल्टेज आ रहा है कि नहीं आ है तो मल्टिमीटर को DC range में रखना है और यहाँ पे positive हमारा उपर वाला है और negative नीचे वाला है तो इसी परकार से यहाँ पे इसको check करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बेटरी का voltage आ रहा है 0.12 तो यहाँ पे हमारी बेटरी का problem है अभी हम इस LED बलफ को supply देंगे और यहाँ पे देखेंगे कि supply आ रही है कि नहीं आ रही है जो बेटरी का दोनुप point है इसके उपर देखना है इन दोनुप point के उपर LED बलफ को मैं यहाँ लगा दिया हूँ और supply देने से पहले दोनुप प्रोब को मैं यहाँ पे ले रहा हूँ यहाँ पे confusion नहीं हो गलाना है जो बेटरी के दो टर्मिनर यहाँ पे आपको दिखाए दे रहे है positive और negative है तो यहाँ पे यह वाला positive है यह वाला negative है तो बrånा shift में positive प्रोब और नहीटिव नगेटिव प्रोब को लगाना है तो मैं यहाँ पे इसको बेटरी के लिए आउटपूट सप्लाई यहां पे मिल रहा है लिए बेटरी यहां चार्ज नहीं हो रही है तो यहां पे किलियर हो रहा है कि हमारा बेटरी का प्रॉब्लम है बेटरी को यहां पे सप्लाई मिल रहा है लिए बेटरी यहां पे चार्ज नहीं हो रहा है तो हम इसके हिस्तान पे नया बेटरी यहां पे लगा देंगे तो हमारा सर्किट यह पूरी तरह से काम करना शुरू कर देगा लीथियमाइन बेटरी को हम किस परकार से प्रोटेट कर सकते हैं तो इसके उपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाये वो वीडियो आप देख लीजिएगा जिससे हम लीथियमाइन बेटरी के लाइब को और बढा सकते हैं तो यहां पे जो बेटरी के इसमें जो टर्मिनल है य तो यहां पर देख सकते हैं 0.24 तो यहां पर हमारी बेटरी ही खराब गए अब इस बेटरी के स्थान पर मैं यहां पर दूसरी लिथियमाइन बेटरी का यूज करूँगा तो यहां पर आप चाहे तो इस कनेकटर का भी यूज कर सकते हैं इसको यहां से कट करके इसमें कनेकटर लगा सकते हैं दूसरी लिथियमाइन बेटरी में अब जो यहां पर B22 केप हैं यहां पर पहले प्लास्टिक का कवर दिया गया है ताकि यह अंदर टच नवू तो हम इसको अगर डारेक्ट लगाएंगे तब भी हमारा यहाँ पर बलब काम करेगा तो यहाँ पर सोड सर्कीट करतों कोई इसमें लग नहीं रहा है तो हम यहाँ पर इसी को ही अंदर फिट कर देंगे इस बेटरी को इस परकार से लगाएंगे कि यह उपर की तरफ ऐसे रहे सरकीट यहां पर बहुत इजीली इसमें यहां पर यह बेटरी अभी इस परकार से फिट हो जाएगी तो बेटरी को यहां पर अंदर तरफ दख्का देना है अभी हमारा बेटरी यहां पे बेट चुका है और यह दोनु वायर को यहां पे हम बहार निकल लेंगे तो यहां पे हमारे दोनु वायर बहार निकल चुके हैं और यहां पे यह जो हमारा यह वाला पोजिटिव है IC के पास वाला हमारा negative है तो wire को इसी हिसाब से यहाँ पे cut करना है तो आप देख सकते हैं जो हमारा यहाँ पे extra wire था तो उसको हमने यहाँ पे cut कर दिया और जो बेटरी के दोनू wire है इनके ओपर अच्छे से soldering करना है और उसके बाद हमें इस point के ओपर इसको connect करना है तो यहाँ पे हमने दोनू point के ओपर soldering कर लिया है और यहाँ पे जो यह wire है यहाँ पे यह wire ज़्यादा extra नहीं होना चाहिए नहीं तो यहाँ पे short circuit हो सकता है अब हम यहाँ पे negative में negative और positive में positive को connect करेंगे तो यह वाला point इसका negative था तो यहाँ पे मैं negative wire को solder कर देता हूँ तो यहाँ पे negative wire को मैंने soldering कर दिया है अब हम पे positive wire को इसके ओपर soldering करूँगा तो यहाँ पे जैसे मैं इसको एक बड़ तच किया तो हमारा LED बलफ यहां पे glow हुआ अभी मैं positive wire को यहां पे solder कर दिया हूँ ध्यान रहे हैं कि यहां पे soldering मजबूत होनी चाहिए तो यहां पे हमारे soldering complete है अभी हम इस LED बलफ को यहां पे test करके देखेंगे कि यहां काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो टेस्टिंग के लिए इन दोनों point के ओपर यहां पे हम जैसे इसको driver को यहां टच करते हैं तो हमारा LED बलफ यहां पे काम करना शुरू कर देता है तो इस recharge अपर LED बलफ में सिर्फ बैटरी का problem था जिससे हम इसको proper use नहीं कर पा रहे थे तो अब हम इसको connect कर दिया यहां पर अच्छे से इसको cover लगा दिया है और जैसे दोनों point के ओपर हम यहां पर जैसे इसको touch करेंगे तो हमारा LED बलफ यहां पर काम करना शुरू कर रहा है और light जाने के बाद हम इसका पुनाई use कर पाएंगे उमेद करता हूँ यह वीडियो आपको बहुत ही पसंदर लाइक कीजिए इस वीडियो समझे अगर आपको कोई सवाल या सुजाओ हुए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूर सकते है साथ यह अगर आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लिजिए ओल बेल आइकन को भी ओन कर लिए साकी आने वाली हैलफुल वीडियो का नोटिफिक्शन आपको मिलता रहे इस वीडियो इतना ही धन्यवा दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में जय हिंद